हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करते हैं। तो आज हम इस वीडियो में आपको bank nifty के लिए एक ट्रेडिंग स्ट्रेटजी बताने जा रहे हैं, जिसके बेसिस पे आप bank nifty में इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। यानी ये वीडियो देखने के बाद आपको bank nifty के लिए एक ज़बरदस्त intraday trading strategy मिलने वाला है। और ये जो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी है ये आपका है day's high and low trading strategy. तो शायद आपने इस ट्रेडिंग स्ट्रेटजी का नाम नहीं सुना होगा, लेकिन ये काफ़ी पावरफुल ट्रेडिंग स्ट्रेटजी है और इसके बेसिस पे आप bank nifty में इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं और सीखते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम day's high and low trading strategy के कॉन्सेप्ट को समझते हैं, यानी ये वर्क कैसे करता है। उसके बाद आप इजीली इस ट्रेडिंग स्ट्रेटजी को समझ सकते हैं और उसके बेसिस पे हम ट्रेड कैसे लेंगे, कहाँ पे हमारा एंट्री पॉइंट होगा, कहाँ पे स्टॉप लॉस होगा, कहाँ पे टारगेट प्राइस होगा, सारा कुछ मैं आपको वेल डिफाइन बताने वाला हूँ। कोई कंफ्यूजन नहीं है, कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आपका day's high and low, suppose that किसी पार्टिकुलर डे निफ्टी ने इस पॉइंट पे अपना हाईएस्ट पॉइंट बनाया, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक लाइन ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। और ये लाइन अब आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा। क्यों काम करेगा? क्योंकि मार्केट में स्ट्रेंथ नहीं था कि मार्केट इस पार्टिकुलर लेवल के ऊपर जा पाए, इसलिए ये आपका एक रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा। उसके बाद आपका प्राइस यहाँ से नीचे भी जा सकता है, यानी प्राइस इस तरह से ऊपर आया और इस तरह से नीचे गया। अगली बार वापस से जब भी प्राइस यहाँ पे आएगा, हम सेल साइड की तरफ जाएंगे और प्राइस इस तरह से आपका नीचे भी जा सकता है। और एक बार ये भी हो सकता है कि प्राइस यहाँ से आया, इसको ब्रेक करके ऊपर निकल गया, यानी अब मार्केट में स्ट्रेंथ है कि इस पार्टिकुलर लेवल को वो ब्रेक कर दे। और जैसे ही ये लेवल ब्रेक हुआ, उसके बाद ये जो रेजिस्टेंस लेवल है इसका काम खत्म नहीं हुआ, ये अपना रूप बदल लेता है, ये क्या बन जाता है, सपोर्ट लेवल। मतलब अब ये जो रेजिस्टेंस लेवल है इस वाले पोजीशन के बाद, यानी इस वाले पोजीशन के बाद ये रेजिस्टेंस लेवल क्या बन जाएगा, ये आपका सपोर्ट लेवल बन जाएगा। और अगली बार जब भी प्राइस आपका ऊपर से नीचे की तरफ आएगा, यहाँ पे आएगा, सपोर्ट लेवल के पास आएगा, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई करेंगे। तो ये आपका हाई के बेसिस पे कर सकते हैं। सिमिलरली अगर मार्केट ने एक लो बनाया है किसी पार्टिकुलर डे, तो यहाँ पे हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे और ये लो बन जाएगा आपका सपोर्ट लाइन। उसके बाद मार्केट इस लो को ब्रेक नहीं किया, इसका क्या मतलब है कि यहाँ पे अच्छे खासे बायर्स एक्टिव है, यानी मार्केट में उतना स्ट्रेंथ नहीं है इस लो को ब्रेक कर पाए, यानी सेलर्स के पास उतना स्ट्रेंथ नहीं है। उसके बाद क्या होता है, प्राइस यहाँ से नीचे की तरफ आता है और यहाँ से फिर ऊपर की तरफ निकल जाता है। ऐसे ही एक दो बार हो सकता है। और उसके बाद ये भी हो सकता है कि यहाँ से प्राइस आपका ऊपर ना निकले, इसको ब्रेक करके नीचे आ जाए। तो जैसे ही ये लेवल ब्रेक किया उसके बाद ये लेवल क्या बन जाएगा, ये लेवल पहले सपोर्ट था, ये सपोर्ट के बाद इसके बाद क्या बन जाएगा, ये आपका रेजिस्टेंस लेवल बन जाएगा। उसके बाद अगली बार जब प्राइस यहाँ पे आएगा तो इसको स्ट्रेंथ चाहिए ब्रेक करने के लिए, जल्दी ब्रेक नहीं करेगा तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ जा सकते हैं। तो इस तरीके से आपका days high and low concept काम करता है और इसी कॉन्सेप्ट के बेसिस पे हमने bank nifty के लिए एक स्ट्रेटजी बनाया जो कि काफ़ी सूटेबल है स्पेशली bank nifty में। चलिए उस स्ट्रेटजी के बेसिस पे हम सारा कुछ सेटअप तैयार करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग bank nifty के 15 मिनट के टाइम फ्रेम में आ गए, यानी 15 मिनट का चार्ट यहाँ पे ओपन कर लिया। अब आपके पास क्वेश्चन होगा कि यहाँ पे हम सर कौन-कौन सा टाइम फ्रेम इस्तेमाल कर सकते हैं। अब देखिए bank nifty किसी पार्टिकुलर डे जो हाई बनाएगा, यही हाई आपका 5 मिनट में भी रहेगा, 15 मिनट में भी रहेगा, आवरली में भी रहेगा, 30 मिनट वाले भी रहेगा। तो यहाँ पे आप कोई भी टाइम फ्रेम यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर हम इंट्राडे ट्रेडिंग यूज करते हैं तो उसमें हम जनरली 5 मिनट और 15 मिनट का टाइम फ्रेम यूज कर सकते हैं। इसलिए यहाँ पे हम 15 मिनट का यूज़ करें, आप चाहो तो यहाँ पे 5 मिनट का भी टाइम फ्रेम यूज़ कर सकते हो। तो टाइम फ्रेम को लेके डाउट क्लियर हो गया। इंट्राडे में 15 मिनट से ज़्यादा टाइम फ्रेम आप मत इस्तेमाल कीजिए। अगर आपका मन है करने का तो कर सकते हैं, इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, क्योंकि ये जो डेज हाई और लो रहेगा, चाहे आप कोई भी टाइम फ्रेम यूज़ कर लो, दोनों के लिए बराबर ही रहेगा। तो चलिए यहाँ पे हम 15 मिनट का टाइम फ्रेम ले रहे हैं और उसमें हम इस स्ट्रेटजी को वर्क करवा के देख रहे हैं। अब यहाँ पे हम फर्स्ट ऑफ अप्रैल से आज के डेट के अकॉर्डिंग यानी 16 अप्रैल तक चेक करेंगे कि ये स्ट्रेटजी के बेसिस पे कितना हमें ट्रेड मिला, कितना सही हुआ, कितना गलत हुआ है। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट ऑफ अप्रैल को मार्केट ओपन हुआ है और मार्केट क्लोज होने के बाद यहाँ पे ये जो है ये आपका लोएस्ट पॉइंट बना है और ये आपका हाई बन गया। यानी जो हाईएस्ट पॉइंट होता है वो हमारा क्या होता है, वो हमारा यहाँ पे रेसिस्टेंस बन जाता है, और जो लोएस्ट पॉइंट होता है वो हमारा क्या बनता है, वो यहाँ पे हमारा सपोर्ट बन जाता है। मतलब अगली बार मार्केट जब भी इस लेवल के पास आएगा तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल करेंगे, और जब भी इस लेवल के पास आएगा तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई करेंगे, नेक्स्ट डे जब भी आएगा। उसके बाद देखिए अगले दिन मार्केट आपका गैप अप ओपन हो गया, मतलब ये रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल का कोई मतलब अब रह नहीं गया, इसका कोई काम नहीं है, काम खत्म। अब यहाँ पे हम अगले दिन यानी फोर्थ ऑफ अप्रैल को यहाँ पे जो भी हाई लो बना उसको ड्रॉ करते हैं। फोर्थ अप्रैल को आपका ये लो बना है और ये जो है ये आपका हाई बना है, ठीक है। अब मेरा जो हाई है वो क्या बन जाता है, रेजिस्टेंस लेवल बन जाता है, जिसको हम आर से डिनोट कर देते हैं, और जो लो है वो मेरा क्या बन जाता है, सपोर्ट बन जाता है, जिसको हम एस से डिनोट कर देते हैं। समझ आइए, लो सपोर्ट हाई रेजिस्टेंस। अब यहाँ पे क्या हुआ, अगले दिन जब भी मार्केट इस लेवल के पास आएगा तो हम क्या करेंगे, सेल करेंगे, क्योंकि इस पूरे दिन हमने सिर्फ सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल फाइंड करने में टाइम बिता दिया।
तो हम देखते हैं फिफ्थ ऑफ अप्रैल को। अब यहाँ पे देखिए फिफ्थ ऑफ अप्रैल को ये हमारा क्या था, रेसिस्टेंस लाइन था। अब मार्केट ओपन ही हुआ यहाँ पे। अब यहाँ पे हम क्या चेक करेंगे, यहाँ पे मुझे दो चीज़ चेक करना है। सबसे पहला, अगर मार्केट रेजिस्टेंस लेवल के पास आ रहा है तो सबसे पहले ये उसको टच करना चाहिए, यानी रेजिस्टेंस लाइन को टच करना चाहिए, ठीक है। इसने ऑलमोस्ट रेजिस्टेंस लाइन को टच कर दिया। दूसरा कि ऊपर से हमें रिजेक्शन दिखना चाहिए, ठीक है। टच करने के बाद यहाँ पे हमें रिजेक्शन दिखना चाहिए। तो ये कैंडलस्टिक टच किया और सेम कैंडलस्टिक आपको यहाँ पे ज़बरदस्त रिजेक्शन दिखाया है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेम कैंडलस्टिक में हमें रिजेक्शन दिख रहा है तो हम इस लेवल के करीब यहाँ पे हम अपना एंट्री पॉइंट बना सकते हैं, नहीं तो अगला कैंडल ओपन होते ही हम अपना एंट्री पॉइंट बना लेंगे। इन दोनों जगह में से कोई भी मेरा एंट्री पॉइंट बन जाएगा, ठीक है। एंट्री पॉइंट मेरा बन गया। उसके बाद स्टॉप लॉस, ये जो हाईएस्ट पॉइंट है इसको हम as a stop loss treat करेंगे, या नहीं तो थोड़ा और सेफ्टी लेना है तो हाईएस्ट पॉइंट से थोड़ा सा ऊपर हम अपना स्टॉप लॉस रख सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा एंट्री स्टॉप लॉस दोनों वेल डिफाइन हो गया, ठीक है। तीसरा, हमें टारगेट कहाँ बुक करना, अगली बार जो सपोर्ट लेवल था, देखिए ये कैंडलस्टिक के बेसिस पे ये हमारा सपोर्ट लेवल था, यानी यहाँ पे हम अपना टारगेट प्राइस बुक कर लेंगे। क्लियर कर देते हैं, यानी इससे थोड़ा सा ऊपर हम अपना स्टॉप लॉस रखेंगे इस लेवल करीब, यानी तो इस लेवल करीब, दोनों में से कोई भी हमारा एंट्री पॉइंट बन जाएगा, जहाँ पे भी आप चाहो ले सकते हो। और ये हमारा टारगेट प्राइस बन जाता है, यानी इसने अपने टारगेट को हिट कर दिया। तो इसके बेसिस पे हमने ट्रेड सेटअप लिया, मार्केट ओपन होते ही ये ट्रेड सेटअप मेरा काम कर गया। अब यहाँ पे एक और चीज़ बेनिफिट है कि लोग बोलते हैं मार्केट ओपन होते ही थोड़ा सा सेटल होने दीजिए, यहाँ पे सेटल करवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपका रेजिस्टेंस लेवल के पास आया, आप बेहिचक होकर सेल कीजिए। स्टॉप लॉस हम छोटा सा रख रहे हैं, स्टॉप लॉस हिट होता है तो हिट होने दीजिए, आपको मैक्सिमम टाइम यहाँ पे प्रॉफिट मिलेगा। और इस ट्रेड की एक्यूरेसी लेवल की बात करें तो लगभग आपका 80% करीब एक्यूरेसी लेवल है, आप चेक भी कर सकते हो। ये थोड़ा सा डिसीजन लेना डिफिकल्ट है क्योंकि आपको पूरे दिन मार्केट में बने रहना पड़ता है, प्रीवियस डेटा को रिकॉर्ड में रखना पड़ता है, उसके बाद आपको आगे कंटिन्यू फॉरवर्ड होना पड़ता है। इसलिए इस स्ट्रेटजी को बहुत कम लोग इस्तेमाल करना चाहते हैं, लेकिन अगर आप इसको इस्तेमाल करोगे काफ़ी एक्टिव होके तो आप इसके बेसिस पे अपने ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना सकते हो, या नहीं तो आपको ये ट्रेडिंग डिसीजंस लेने में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। तो यहाँ पे हमने सारा कुछ डिफाइन कर लिया था। जो हमारा रेजिस्टेंस लाइन था ये रेजिस्टेंस लाइन आगे भी कंटिन्यू चलेगा, और जो सपोर्ट लाइन था ये हमारा सपोर्ट लाइन था ये हमें आगे भी चलेगा। अब यहाँ पे देखिए अगले दिन क्या हुआ, सिक्स्थ ऑफ अप्रैल को मार्केट गैप डाउन हुआ है और ये जो सपोर्ट लाइन था उसके नीचे ओपन हुआ। तो मैंने आपको क्या बताया था, सपोर्ट लाइन ब्रेक होते ही सपोर्ट लाइन अपना रूप बदलेगा, यानी ये एस से आर में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी ये आपका अब बन गया रेसिस्टेंस लाइन। और जैसे ही ये रेजिस्टेंस लाइन बन गया, ऊपर वाले लाइन का अब कोई मतलब नहीं रह गया।
अब हमें आज के क्लोजिंग के टाइम में क्या खोजेंगे, सपोर्ट खोजेंगे। लेकिन मार्केट अगर जब भी इस लेवल के पास आता है, यानी लगभग आपका ये थर्टी सेवन एट हंड्रेड करीब है, यहाँ पे जब भी मार्केट आएगा तो हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ जाना प्रेफर करेंगे। तो ऐसे ही डे बाय डे हम कंटिन्यू आगे बढ़ते रहेंगे और इस स्ट्रेटजी को हम डेली कैरी फॉरवर्ड करते रहेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास अब रेजिस्टेंस लेवल है, सपोर्ट लेवल नहीं है। सपोर्ट लेवल आज मार्केट क्लोज होने के बाद मिलेगा। तो चलिए देखते हैं। अब यहाँ पे देखिए हमारा रेजिस्टेंस लाइन क्या था, ये हमारा रेजिस्टेंस लाइन था। अब यहाँ पे हमें दो कंडीशंस क्या फुलफिल करना था, प्राइस यहाँ पे आया यानी प्राइस इसको टच करना चाहिए, टच कर दिया, ठीक है। दूसरा यहाँ से हमें क्या दिखना चाहिए, यहाँ से हमें रिजेक्शन दिखना चाहिए। पहला कैंडल ग्रीन है, रिजेक्शन दिखा रहा, ये कैंडल स्टिक हमें बिल्कुल भी रिजेक्शन नहीं दिखा रहा, तो हम इंतजार करेंगे रिजेक्शन का। उसके बाद अगला रेड कैंडल है जो कि हमें यहाँ पे रिजेक्शन दिखा रहा है, तो दूसरा पॉइंट सेटिस्फाई हुआ है ये कैंडल फॉर्म होने के बाद। उसके बाद क्या करेंगे हम, इस कैंडल के आसपास यानी लगभग ये जो पॉइंट है हमारा सैंतीस आठ सौ से पाँच सौ के बीच में, यानी सैंतीस सात सौ करीब हो जाएगा, यानी thirty seven thousand seven hundred करीब मेरा एंट्री पॉइंट होगा। एग्जैक्ट तो नहीं है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, उसके पीछे नहीं जाएगा, इसके करीब मेरा एंट्री पॉइंट बन जाएगा, ठीक है। अब मेरा स्टॉप लॉस क्या होगा, ये जो लाइन है उससे थोड़ा सा ऊपर, यानी इस कैंडल स्टिक के हाईएस्ट को हम स्टॉप लॉस रख लेंगे। टारगेट प्राइस की बात करें तो इंट्राडे में मार्केट क्लोजिंग के टाइम हम अपना प्रॉफिट बुक कर लेंगे, नहीं तो प्रीवियस में ये जो लाइन था इसके करीब हम अपना प्रॉफिट बुक करेंगे। अगला सपोर्ट लेवल जहां पे भी है बुक करेंगे, नहीं तो ये स्ट्रेटजी सिर्फ इंट्राडे में काम करता है, इसलिए हम उस दिन मार्केट क्लोज होते ही प्रॉफिट बुक कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए मार्केट आपका यहाँ पे क्लोज होने के टाइम आ गया और हमने जो सेल किया था इसी लेवल का सेल किया था और उससे नीचे ही प्राइस ट्रेड कर रहा था, यानी यहाँ पे हम अपना प्रॉफिट बुक कर लेंगे। यहाँ पे मुझे कुछ ना कुछ प्रॉफिट मिला होगा, कितना पॉइंट का प्रॉफिट हुआ उस पर हम फोकस नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे मुझे प्रॉफिट मिल रहा है। आपको कॉन्सेप्ट समझना, उसके बाद आपको इसको लाइव मार्केट में एक्सपीरियंस करना है, आपको पेपर ट्रेडिंग करना है, बैक टेस्टिंग करना, उस सब के बाद आपको लाइव मार्केट में जाना है। ये वीडियो देखने के बाद आपको लाइव मार्केट में ट्रेडिंग स्टार्ट नहीं करना, मैं बार बार बोल रहा हूँ, इसको आपको प्रैक्टिस करना। कुछ डाउट या कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछिए, उसके बाद वो डाउट क्लियर होने के बाद आप वापस से पेपर ट्रेडिंग कीजिए या फिर प्रैक्टिस कीजिए इसको, और जब वहाँ पे आपको पूरा क्लैरिटी आ जाए, पूरा परफेक्शन आ जाए, फिर आप इसको ट्रेड में इस्तेमाल कीजिए। तो अब हमारा क्या यहाँ पे बना हुआ है, सपोर्ट लेवल हमें कब मिला, सिक्स को क्लोज होने के बाद, यानी हमारा सपोर्ट लेवल यहाँ पे बना है और रेजिस्टेंस लेवल हमारा ये लाइन है, ठीक है। अगले दिन वापस से मार्केट आपका गैप डाउन खुला है और ये सपोर्ट लेवल वापस से आपका क्या बन गया, रेसिस्टेंस लाइन बन गया, यानी वापस से ये हमारा रेसिस्टेंस लाइन बन गया और ये जो रेसिस्टेंस लाइन था इसका अब कोई मतलब नहीं रह गया है, ठीक है, क्लियर है। अब देखिए अब हम क्या करेंगे, जब वापस से ये रेजिस्टेंस लाइन के करीब आएगा तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सेल करना प्रेफर करेंगे।
अगले दिन क्या हुआ, मार्केट इसके नीचे ही ओपन हुआ, रेजिस्टेंस लाइन के करीब आया और यहाँ पे हमें क्या चाहिए, रिजेक्शन चाहिए, लेकिन रिजेक्शन नहीं देखने को मिल रहा। प्राइस आपका रेजिस्टेंस लाइन के करीब ही ट्रेड करने लग गया, यानी प्राइस यहाँ से रिजेक्शन दिखा नहीं रहा, छोटा मोटा रिजेक्शन दिखा रहा, मतलब प्राइस आपका ओपन भी उसी के आसपास हो रहा है, रेजिस्टेंस लाइन के पास भी, और क्लोजिंग भी वहीं पे दे रहा है। मतलब यहाँ पे मुझे समझ में आ रहा है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ जरूर है, मार्केट ने एक रेंज को पकड़ लिया। और यहाँ पे देखिए तो लगभग सारा का सारा कैंडल आपको रेजिस्टेंस लाइन को टच कर रहा है। मतलब यह है कि रेजिस्टेंस लाइन को मल्टीपल टाइम्स हिट किया जा रहा है। आपको ये सब भी साइकोलॉजी समझना पड़ेगा। ये आपका INTRADAY TRADING STRATEGY है और यहाँ पे आपको बहुत कुछ हो रहा है। देखिए एक ग्रुप ऑफ कैंडल स्टिक का लगभग आपका एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो यहाँ पे हर एक कैंडल स्टिक रेजिस्टेंस लेवल को हिट किया है और जब इतना लगातार रेजिस्टेंस लेवल हिट होगा तो ब्रेक होने के चांसेस बन जाते हैं। अगर यहाँ पे चाहो तो आप सेल भी कर सकते हो, छोटा सा स्टॉप लॉस डाल के स्टॉप लॉस हिट भी हो सकता है। लेकिन दो ट्रेड मेरा पहले प्रॉफिट में गया, ये ट्रेड अगर नुकसान में भी चला जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपको यहाँ पे ग्रुप ऑफ कैंडलस्टिक को स्टडी करेंगे तो आपको आइडिया मिल जाएगा कि बार बार रेजिस्टेंस लेवल को हिट कर रहा है, मतलब कुछ ना कुछ गड़बड़ जरूर है। यहाँ पे चांसेस है कि रेजिस्टेंस लेवल मेरा ब्रेक हो सकता है। और इसके बाद ठीक वैसा ही हुआ, देखिए यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल मेरा ब्रेक हो गया है। तो अगर आप इसको रीड कर पाओ तो ठीक है, नहीं कर पाओ तो यहाँ पे हम मान के चलते हैं कि मेरा जो छोटा सा स्टॉप लॉस था वो हिट हो गया, यानी दो ट्रेड में से मेरा एक ट्रेड लॉस में गया है, ठीक है। यानी यहाँ पे हमारा जो रेजिस्टेंस लेवल था वो ब्रेक हो गया, तो रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक होते ही क्या बन जाएगा, सपोर्ट लेवल, मैंने पहले ही बताया था। यानी अब ये जो लाइन है ये हमारा सपोर्ट लाइन बन गया, यानी वापस से अगर मार्केट इस सपोर्ट लाइन के पास आता है तो हम क्या करेंगे, बाई प्रेफर करेंगे। कब, जब सपोर्ट लेवल से हमें रिजेक्शन देखने को मिलेगा ऊपर की तरफ तब। अब ये जो पहले रेजिस्टेंस लेवल हुआ करता था ये हमारा सपोर्ट लेवल बन गया, और रेजिस्टेंस लेवल क्या बना, ये हमारा रेजिस्टेंस लेवल बन गया। अब देखिए प्राइस यहाँ पे आपको वापस से सपोर्ट लेवल को टच किया, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सपोर्ट लेवल टच करते ही बाई करेंगे। कब, पहला पॉइंट टच होना चाहिए, जी हाँ बिल्कुल टच हुआ है। दूसरा, क्या यहाँ पे रिजेक्शन देखने को मिला? बिल्कुल, नीचे में टेल है, टेल एट द बॉटम लगातार तीन कैंडल, that means तो यहाँ पे हमें अच्छा खासा रिजेक्शन देखने को मिला। यानी इस कैंडल पे हम यहाँ पे क्या करेंगे, बाई कर लेंगे, स्टॉप लॉस इससे थोड़ा सा नीचे हम अपना स्टॉप लॉस लगा लेंगे। यानी स्टॉप लॉस मेरा रहेगा सैंतीस पाँच सौ, थोड़ा सा नीचे सैंतीस पाँच सौ करीब बाई करेंगे, और टारगेट प्राइस मेरा क्या रहेगा, यहाँ पे आप सौ दो सौ पॉइंट या नहीं तो इस रेजिस्टेंस लाइन के लिए भी जा सकते हैं, और यहाँ पे अपना स्टॉप लॉस को ट्रेल भी कर सकते हैं। देखिए उसके बाद प्राइस आपको ऊपर की तरफ निकला और ये आपका सिंगल इंट्राडे के लिए बात करें तो इंट्राडे में देखिए क्लोजिंग आपका कहाँ पे दिया है, ये आपका सैंतीस सात सौ करीब दिया, ये लगभग आपका दो सौ पॉइंट इंट्राडे में मुझे मिल गया है। तो यहाँ पे अब मेरे पास कितने टोटल हो गए, चार ट्रेड, चार में से तीन में प्रॉफिट हुआ और एक में मुझे नुकसान उठाना पड़ा है।
तो अब वापस से हमारा क्या है, यहाँ पे थोड़ा सा आपको कंफ्यूजिंग लग रहा होगा, लेकिन आपको समझना है। एक बार और वीडियो को आप दोबारा देख सकते हैं। ये जो लाइन है ये हमारा सपोर्ट लाइन है और ये जो लाइन है ये हमारा रेसिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है। अब हम आठ को ट्रेड कर क्लोज कर चुके हैं। अब यहाँ पे हम आएंगे, अब यहाँ पे देखिए इलेवेंथ को भी ये जो हमारा रेजिस्टेंस लाइन है वो कंटिन्यू चल रहा है। अब यहाँ पे भी आया, रेजिस्टेंस लाइन के पास आया, हम क्या करेंगे, सेल करेंगे जब हमें रिजेक्शन देखने को मिलेगा। ग्रीन कैंडल रिजेक्शन नहीं दिखाया, रेड कैंडल टच किया, यहाँ पे रिजेक्शन भी देखने को मिला, यहाँ पे हम सेल करेंगे और सपोर्ट लेवल हमारा इसके आसपास बना हुआ है, ठीक है। तो हमारा उससे ऊपर ही इंट्राडे में क्लोजिंग होने वाला था, यानी यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक कर लेंगे। यानी यहाँ पे मुझे एटलीस्ट 200 पॉइंट का प्रॉफिट मिला, यानी पाँच ट्रेड अब हमने ले लिया, चार में प्रॉफिट और सिर्फ एक में अभी तक नुकसान हुआ है। चलिए हमने सपोर्ट रेजिस्टेंस को ऑलरेडी ड्रॉ कर रहे करे हुए हैं और ये जो लाइन है ये हमारा आगे भी रेजिस्टेंस के रूप में ही काम करेगा। और नीचे में देखिए जो सपोर्ट लाइन था पहले उसके नीचे ओपन हो गया, मतलब अब हमारा सपोर्ट लाइन जो बन गया वो इस दिन के क्लोजिंग के करीब बनेगा, यानी ये हमारा सपोर्ट लाइन बन गया है। और वापस से बारह को लगभग आपको एक दो बजे करीब, यानी मार्केट क्लोजिंग के टाइम में यहाँ पे आया और यहाँ पे रिजेक्शन दिखाया, यानी इस कैंडल पे हम चाहो तो सेल कर सकते हो, लेकिन मार्केट क्लोजिंग के टाइम है सेल करना रिस्की रहेगा और जो भी लोग सेल किए होंगे उसको कुछ ना कुछ प्रॉफिट मिला होगा, लेकिन यहाँ पे सेल करना रिस्की है। इसलिए तीन बजे के बाद अगर हमें ये सारा सिचुएशन मिलता है तो इसको हम क्या करेंगे, अवॉइड करेंगे। तीन बजे से पहले मिलता है तो हम जा सकते हैं, इसके बाद हम अवॉइड करेंगे क्योंकि इंट्राडे में हमारे पास टाइम कम होता है और ये सारा का सारा ट्रेड आपका इंट्राडे में हो रहा है, इसलिए मैं आपको डे बाय डे आके बता रहा हूँ। और ये रेजिस्टेंस लेवल हमारा आगे भी कंटिन्यू है, यानी लास्ट ट्रेडिंग सेशन जो मार्केट का था थर्टीन अप्रैल को था, उस दिन भी ये कंटिन्यू है। तो अब हमें आगे क्या करना, देखिए आपका ये जो लाइन है ये क्या बन गया, रेजिस्टेंस, और जो लोएस्ट पॉइंट है ये हमारा क्या बन गया, सपोर्ट। अगर सपोर्ट के पास आता है, पहला पॉइंट क्या देखेंगे, सपोर्ट को टच कर रहा है कि नहीं कर रहा। दूसरा पॉइंट, यहाँ से हमें रिजेक्शन दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। अगर रिजेक्शन दिख रहा है तो ठीक है, अगर रिजेक्शन नहीं दिख रहा है तो फिर हम छोड़ देंगे। यहाँ से इस तरह से रिजेक्शन दिखेगा तो हम क्या करेंगे, बाय करेंगे। ऊपर में ये आपका रेजिस्टेंस लाइन है, अगर रेजिस्टेंस लाइन को टच करता है और यहाँ से भी रिजेक्शन दिखना चाहिए, यहाँ से अगर आपका इस तरह से रिजेक्शन दिखाता है तो हम क्या करेंगे, सेल करेंगे, और यहाँ पे इस तरह से रिजेक्शन दिखाता है तो हम बाय करेंगे। तो इस तरीके से आप days high and low strategy का इस्तेमाल इंट्राडे में कर सकते हैं और ये bank nifty के लिए बहुत ज़्यादा सटीक होता है। आपका टाइम जरूर ज़्यादा लगा, लेकिन ये स्ट्रैटेजी काफ़ी पावरफुल है। इसमें आपको कंफ्यूजन होगा तो वापस से आप वीडियो को देख सकते हैं, और भी कुछ कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछिए, नहीं तो आप हमें कॉल करके भी जो भी डाउट है वो क्लियर कर सकते हैं। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये स्ट्रैटेजी वाला वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।